बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये प्रॉब्लम इंटीग्रल ट्रांसफॉर्म के Laplace Transform चैप्टर से है। Find the Laplace transform of F t is equal to, ये फंक्शन इस तरीके से डिफाइन है, जब टी की वैल्यू ज़ीरो और फोर के बीच में होगी तब तो एफ टी की वैल्यू हमें टी लेना है, और जब टी की वैल्यू यानी फोर लेस होगा टी से, या दूसरे शब्दों में कहें कि टी की वैल्यू फोर से ग्रेटर होगी यानी फोर से लेकर इन्फिनिटी तक होगी, तब फंक्शन की वैल्यू हमें फाइव लेना है। इस प्रॉब्लम को हमने सॉल्व किया था पहले यूट्यूब में के लिए, लेकिन एक वीडियो जो है वो हमसे डिलीट हो गया, तो इसको दोबारा से हम बता रहे हैं, लेकिन इसका सोल्यूशन पहले से हम इसको सिर्फ पढ़ के बताएंगे। तो जिस भी फंक्शन का हाँ पे एक चीज़ और यहाँ पर बता दें कि ये फंक्शन जो है वो ज़ीरो से लेके इन्फिनिटी तक तो डिफाइन है, लेकिन फोर ऐसा पॉइंट है जो देखिए इक्वल नहीं लगा हुआ यहाँ पर, तो फोर पर डिफाइन नहीं है। फिर भी हम लोग इसका लाप्लास ट्रांसफॉर्मेशन फंक्शन की निकाल सकते हैं। तो किसी भी फंक्शन के लाप्लास ट्रांसफॉर्मेशन का फार्मूला होता है लिमिट ज़ीरो टू इन्फिनिटी ई की पावर माइनस पी टी, और जो भी फंक्शन है वो यहाँ पर मल्टीप्लाई में आ जाता है इंटू डी टी। इस अगर इंटीग्रल को सॉल्व कर लेते हैं तो हमारा फंक्शन का लाप्लास की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो लिमिट है वो इसको चूँकि फंक्शन अलग-अलग पार्ट में डिफाइन है तो इसलिए हम लिमिट को भी पार्ट में बांट देंगे। उसके लिए हम डेफिनेट इंटीग्रेशन का इस फार्मूले का यूज़ करेंगे कि a to b f x d x हो, तो हम लिमिट को दो पार्ट में बांट सकते हैं, ए टू सी और सी टू बी। फंक्शन जैसा लिखा है दोनों में वैसे ही रहेगा, और सी की वैल्यू जो होना चाहिए ए और बी के बीच में होना चाहिए। तो इस तरीके से हमने इसको बांटेंगे इस अपने इंटीग्रल को, यानी ज़ीरो टू इन्फिनिटी है तो ज़ीरो से फोर और फोर से फिर इन्फिनिटी के बीच में हम बांट देंगे। तो लाप्लास ट्रांसफॉर्मेशन जो कि यहाँ पर वैल्यू दे रखी थी इसको ज़ीरो टू फोर और फोर टू इन्फिनिटी बांट दिए। जो फंक्शन है एज it हमने यहाँ पर लिखा हुआ ई की power minus p t f t और ऐसे ई की power minus p t f t. अब जब ई जब टी की वैल्यू देख रहे हैं ज़ीरो से फोर होगी जब, तो फंक्शन टी लिखना है, यानी एफ टी की वैल्यू हमें टी लिखना है। और जब लिमिट जो है फोर टू इन्फिनिटी यानी टी की फोर छोटा होगा टी से, यानी टी की वैल्यू फोर से लेके इन्फिनिटी तक होगी, तो फंक्शन हमें एफ टी की जगह पर फाइव रखना है, जो हमने फाइव यहाँ पर रख दिया है। अब इस फर्स्ट इंटीग्रल को ऐसे सॉल्व करेंगे क्योंकि दो फंक्शन का मल्टीप्लिकेशन है, इसमें से किसी एक को फर्स्ट और दूसरे को सेकंड मानना पड़ेगा। जब अल्जेब्रिक और एक्सपोनेंशियल होता है तो अल्जेब्रिक को फर्स्ट और एक्सपोनेंशियल को सेकंड फंक्शन हम मानते हैं, और इसको इस फार्मूले से यानी फर्स्ट और सेकंड दो फंक्शन का मल्टीप्लिकेशन का इंटीग्रेशन अगर करना हो तो फर्स्ट फंक्शन को एज it रखते हैं, सेकंड फंक्शन का इंटीग्रेशन करते हैं, फिर माइनस का साइन आता है। फिर सेकंड टर्म में क्या होता है कि फर्स्ट फंक्शन का कर देते हैं डिफ्रेंसिएशन और सेकंड फंक्शन का कर देते हैं इंटीग्रेशन, और इन दोनों का जो मल्टीप्लिकेशन आता है उस पूरे का कर देते हैं इंटीग्रेशन। तो इस फार्मूले का हम यहाँ पर यूज़ करेंगे फर्स्ट इंटीग्रल में। तो फर्स्ट फंक्शन को हमने टी माना था, तो फर्स्ट फंक्शन वैसा ही सेकंड फंक्शन का इंटीग्रेशन, और चूँकि ये डेफिनेट इंटीग्रेशन है तो इस फर्स्ट बात है जो टर्म आया उसमें लिमिट लगा दीजिए ज़ीरो टू फोर माइनस फिर सेकंड टर्म के लिए यानी फर्स्ट फंक्शन का होगा टी के रिस्पेक्ट में, वेरिएबल चूँकि टी था तो टी के रिस्पेक्ट में ही यहाँ पर डिफ्रेंसिएशन होगा, डिफ्रेंसिएशन किया जाएगा और इंटीग्रेशन किया जाएगा सेकंड फंक्शन का। सेकंड फंक्शन ई की पावर माइनस पी टी है जिसको हम टी के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करेंगे, और इन दोनों का जो मल्टीप्लिकेशन आएगा उसको हमने एक करली ब्रैकेट में बंद कर रखा है और उसको भी टी के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन करना है इसी लिमिट ज़ीरो से फोर के बीच में। अब यहाँ पर सेकंड इंटीग्रल की बारी आती है, इसमें फाइव इंटू में कांस्टेंट है तो इंटीग्रेशन के साइन से हमने बाहर ले लिया, सिर्फ जब बचा हुआ है ई की पावर माइनस पी टी वो लिख लिया, limit zero to sorry four to infinity वो लिख दिया, टी के रिस्पेक्ट में से इंटीग्रेशन होना है। अब यहाँ पर टी ऐसे लिख दिया और ई की पावर माइनस पी टी का इंटीग्रेशन ई की पावर माइनस पी टी हो जाएगा, लेकिन ध्यान रहे कि टी का जो कॉफिशिएंट है माइनस पी वो हमें इससे डिवाइड करना पड़ेगा। लिमिट जो लिखी है वो लिख दीजिए, माइनस का निशान है लगा दें और टी को टी के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंसिएशन वन हो जाएगा और इस ई की पावर माइनस पी टी का इंटीग्रेशन की पावर माइनस पी टी हो जाएगा, जो टी का कॉफिशिएंट माइनस पी उससे डिवाइड कर देंगे, प्लस का साइन लगा देंगे, ये फाइव लिख देंगे और ई की पावर पी टी का इंटीग्रेशन की पावर माइनस पी टी हो जाएगा। जो भी टी का कॉफिशिएंट है माइनस पी उससे डिवाइड कर देंगे, लिमिट ज़ीरो टू इन्फिनिटी यहाँ पर लिख दी। अब इस चूँकि यहाँ पर एक कंप्लीट इंटीग्रेशन हो चुका है तो उसमें अपर लिमिट जो कि फोर है, टी की जगह पर फोर रख देंगे, माइनस फिर करते हुए लोअर लिमिट ज़ीरो है ज़ीरो रख देंगे। तो यही हमने यहाँ पर किया है। फर्स्ट टर्म में अपर लिमिट जहाँ पर भी टी मिला है वहाँ पर हमने फोर रख दिया है यहाँ पर टी की जगह पर, और फिर लोअर लिमिट में जहाँ पर भी टी मिला वहाँ पर हमने ज़ीरो रख दिया है। फिर अगला टर्म है उसमें माइनस वन अपान पी को कांस्टेंट है, इसे इंटीग्रेशन के साइन से बाहर ले लिया तो माइनस और माइनस इंटू होके प्लस हो गया वन अपान पी, और लिमिट ज़ीरो टू फोर है और बाकी जो फंक्शन बचा हुआ है ई की पावर माइनस पी टी ये उसको हमने एज it लिख दिया और प्लस फाइव लिखा हुआ था वो लिखा। उसके बाद में इसमें लिमिट लगाना था, इंटीग्रेशन हो चुका तो अपर लिमिट पहले इन्फिनिटी हमने रख दी, जहाँ पर भी पी मिला जहाँ पर भी टी मिला वहाँ पर इन्फिनिटी रख दिया, बाकी फंक्शन एज it लिख दिया। फिर लोअर लिमिट में जहाँ पर भी हमें टी मिला वहाँ पर फोर रख दिया। उसके बाद हमने इसको लिख दिया, यानी फोर को पहले लिख दिया, पी को बाद में लिख दिया है, यानी फोर ई की power minus four P upon minus P किया है और ज़ीरो में जब मल्टीप्लाई होगा तो ये वैल्यू पूरी ज़ीरो हो जाएगी। अब प्लस का साइन था लगा दिया, उसके बाद वन अपान पी लिखा है और हम लोग जानते हैं ई की पावर एक्स का यही की बार टी का ई की बार टी होता है, यानी जो भी लिखा वो लिख दीजिए, बस ध्यान रहे कि टी का जो कोई भी कॉफिशिएंट है माइनस पी उससे हमें डिवाइड करना पड़ेगा। लिमिट इसकी ज़ीरो टू फोर थी, वो लिखी हुई है, प्लस का साइन है लगा दिया है। और फिर इसके बाद में हमने पी इंटू इन्फिनिटी जो होता है वो इन्फिनिटी के इक्वल होता है, ई की पावर माइनस इन्फिनिटी हो गया अपान माइनस पी प्लस ये माइनस माइनस के इंटू प्लस हो चुका है, ई की पावर माइनस इसे फोर पी लिख दीजिए अपान में पी हो गया। और फिर इस टर्म को हमने कुछ भी नहीं किया, बस इस माइनस को यहाँ पर लिख दिया है, बाकी एज it note कर दिया फोर ई की power minus four P upon P plus का साइन लगा दिया। और यहाँ पर आ, उसके बाद इसमें अपर लिमिट यानी जहाँ पर भी टी मिलेगा वहाँ पर हमने फोर रख दिया है और माइनस फिर लोअर लिमिट यानी टी की जगह पर ज़ीरो रख दिया है, अपर लिमिट और फिर minus lower limit plus five लिख दिया। और हम लोग जानते हैं ई की पावर माइनस इन्फिनिटी ज़ीरो के बराबर होती है, तो ई की पावर माइनस इन्फिनिटी की वैल्यू ज़ीरो रख दी है, बाकी चीज़ें हमने वैसे ही लिख दी हैं, ई की power minus four P upon P minus four e to the power minus four P upon P और प्लस वन अपान पी, और ये फोर को पहले लिख देंगे तो ई की पावर और इस माइनस को ऊपर लिख देंगे, ई की power minus four P upon P लिखा हुआ है, ये माइनस इधर जाके इस प्लस कर देगा, अपान में पी प्लस का हो जाएगा और ज़ीरो इंटू पी ज़ीरो हो गया, माइनस लगाए तो लगाएं या ना लगाएं कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ज़ीरो ना तो नेगेटिव होता है ना ही पॉजिटिव। और ये फाइव को ऐसे लिख देंगे और ये वैल्यू ज़ीरो को डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो हो जाएगा, तो इसको हमें नहीं लिखना है, बस ये टर्म बचा हुआ है तो फाइव के साथ इसका मल्टीप्लाई करते हुए फाइव टाइम्स ई की power minus four P upon P लिख दिया हमने, माइनस का साइन लगा दिया और इस टर्म को एज it note कर दिया है, प्लस उसके बाद ये हमें ई की पावर ज़ीरो की वैल्यू वन होती है तो इसकी वैल्यू हमने वन रख दी है, बाकी इस टर्म को एज it note कर दिया, ई की power minus four P upon P plus one upon P हो गया ये, प्लस इस टर्म को भी ऐसे नोट कर दिया plus five e to the power minus four P upon P. Next term में हम देख रहे हैं कि इसको नोट किया है माइनस फोर ई की power minus four P upon P और इस ब्रैकेट को जब ओपन करेंगे तो वन अपान पी का इसमें जब इंटू होगा तो प्लस माइनस इंटू माइनस हो गया, P into P P square हो गया, अपान में ऊपर ई की पावर माइनस फोर पी है और प्लस का साइन है और वन अपान पी का वन अपान पी में इंटू के वन अपान पी स्क्वायर हो गया और प्लस का फाइव टाइम्स ई की power minus four P upon P ये लिख दिया है। और इस टर्म को हमने पहले लिख दिया वन अपान पी स्क्वायर और देख रहे हैं ये फाइव टाइम्स है और ये फोर टाइम्स है माइनस के, तो फाइव टाइम्स में से फोर टाइम्स माइनस होंगे तो वन टाइम्स यहाँ पर बचेंगे ई की power minus four P upon P. और इन दोनों टर्म्स में हम देख रहे हैं ई की power minus four P common था तो हमने इसे बाहर लिख लिया है और इस टर्म में वन जब हमने ई की पावर माइनस फोर पी बाहर निकाला इसमें वन अपान पी बचा है और यहाँ पर वन अपान पी स्क्वायर बचा हुआ है। इन दोनों टर्म में पी स्क्वायर को एलसीएम लिया तो पी की एक एलसीएम पी स्क्वायर हो गया, तो पी स्क्वायर को पी से डिवाइड करेंगे पी आ जाएगा, जिसका वन में इंटू करके पी आ गया, माइनस का साइन लगा दिया, पी स्क्वायर से पी स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, वन टाइम्स वन का वन में इंटू करेंगे तो वन आ गया, इस टर्म को हमने ऐसे ही नोट कर दिया था वन अपॉन पी स्क्वायर और इस टर्म को सॉल्व करके ये बता दिया। इस तरीके से जो फंक्शन दे रखा था उसका लाप्लास ट्रांसफॉर्मेशन की वैल्यू इतनी आ गई। Thank you very much indeed for listening me. व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।